नमस्का स्वागते आपका आप देख रहे हैं प्राइम ट्यूपिया मगीरती लेकर हाजिर हूँ पहार समचार कुम मेले के दो रहें सरकार ने मेले की संक्रमंट दरकम करने के लिए करोना के जादा से जादा R-PC और एंटीजन नेस्ट करवाने के दिजाम किया था और इस प्रकार के सभी टेस्टों को नेगेटिव भी किया गया है लेकिन आभी ये मामला आइसी एम आर के संग्यान में आने के बाद साशन ने इसकी जांच की और एक कंपनी के काम में अनेमता पाई जाने पर डीम दो हरिदवार को इसकी जांच सौब दी है अब सरकार ने इ बिलास्तर के साथ साथ राजस्तर पर जान शुरू कर दी है इजाना इस वक्त हरिदवार से इंतिजार हमाई साथ जोट चुके हैं मैं आपसे जाने चाहूँगी इंतिजार क्या लगता है कि जो यह टेस्टिंग के लिए जिसका टेंडर दिया गया था जिस हॉस्पिटल को कि टेस्ट की एजास्मेंट क्या कुछ अपडेट मिल पा रही है किस फरजी वारे की बात की जा रही है कि लोग हर्दवार कुम्ब को लेकर के तो इसमें जाच कराई जाए जाए और जो भी यह फरजी वाड़ा किया है जाच कर रहा है और कुम्ब को लेकर के तो इसमें जाच जिलादिकारी के मत्यम से टीमें बनाए गई है जाच जारी है कि बहुत बहुत शुक्री अंतिजार आम ऐसा जूड़ने के लिए तो जिस तरह से आइसी एमर को अब जाच वाड़ा सामने आ रहा है कि जिनको को लोगों की टेस्ट करने के लिए कुम्ब में निर्देश दिये गया तो उन्होंने उन लोगों की रिपोर्ट निकाली है ज चमोली में कारियों का ब्योरा देने के लिए प्रसवारता की इस दौरान कोरोना के कारण चरदम यात्रा जो दो महीने से बंद पड़ी उसे भी चरदम तरीके से शुरू किये जाने का प्रयास की अजारा है जल्द ही यात्रा अपने स्वरूप में दिखाई देगी उन्हो सबाद चेतर आपदा से सबसे अधिक प्रभावित हुई है छे महीने के बीतर आपदा से प्रभावित 38 से अधिक गाउं को विस्थापित कर दिया जाएगा को लेकर आगे विधायक ने कहा कि विशेशक्यों के अनुसार कोरोना की तीसरी लेहर भी आ सकती है जसके लिए भ पोकरी विखास खंडो में ऑक्सीजन प्लांट सापित किया जा रहे हैं इसका अगर दस प्रत्चत्वी पिछले दस वर्सम आया हो तो क्योंकि आथ तो सुतने का इज़कार हरामी पूर सकता है इसलिए मैंने समझा कि उच्छी समझा कि साड़े चार साल के बाद लोगडाउन में जरुरतमन लोगों को राशन बाकने के लिए खादापूर्ती विभाग और कई समाजिक संस्थाओं ने तहसील प्रशासन को राशन उपलब्द करवाया था लेकिन विभागी लापरवाही के चलते आज हालत यह है कि स्टॉक किये गए राशन से सिर्फ कुछ ही लोगों को लाव मिल पाया और कहा जा रहा है कि बाकी का राशन तहसील परिसर के कमरे में सड़ रहा है हाला कि मामले को लेकर उबजिला अधिकारी मनीश कुमार ने बताया कि उन्हें कुछ ही दिनों पहले चार समाला है स्टॉक किये हुए राशन की जांच की जा रही है उदम सिंग नगर में अवैध हतियारों के समद में पुलिस को काफी समय से शिकायत मिल रही थी इस शिकायत पर पुलिस ने एक्शन लेते हुए लालकुआ के छेतरा अंतरगत अवैध हतियारों का जखीरा बरामत किया है चेकिंग के लिए अभ्यान चलाएगा इसा अभ्यान के जरिये पुलिस के हाथ सफलता लगी है इलाके के शमशान घाट के पास जंगल से तीन यूव को को दो बंदू को और एक तमंचे के साथ गिरफतार किया गया है पकड़े गया आरोपियों के पास से दिन्दा कर्तूस और खोके भी बरामत हुए है गिरफतार के गया दो आरोपी बिंदू खता के रहने वाले हैं जबकि एक पंतरगर की चकफेरी कालोनी का रहने वाला है हमको कुछ समय से सूजना मिल रही थी कि कोई यहां आवएद असलों के साथ यहां लोग रहते हैं और किसी क्राइन की करने की फिराक में इस सूजना पर हमारे दौर एक टीम लगाई गई टीम को कल साम सूजना मिली लेट आवर में कि तीन लोग हैं जो बाइक पर हैं और वो संसान गाड़ के पास असलों के साथ हैं और किसी घटना बड़ी घटना करने की फिराग इस सूजना पर हमारे टीम ने हमाही घेरावंदerson Reedie करने के बाद उन लड़कों को पकड़ा beş Nord Nord 15 लर ने लोगों के पास구요 और 11 सचिन पाइलट और काजी निजामदीन बाहार निकले जहां मीडिया से रुबरू होते हैं सचिन पाइलट ने कहा कि मैं अपने दोस्त कॉंग्रेस के वरिशनेता और काजी निजामदीन की माता की दिहान के बाद उनका दुख बाटने के लिए उनके घर आया हूँ सचिन पाइलट ने राजस्थान के सियासी उलट फेर के सवाल पर उत्राखंड सरकार पर निशाना भी साधा वो बोले उत्राखंड में चहरे बदलने से कुछ नहीं होने वाला है उत्रकर्ण में प्रभारी प्रचंड के साथ में कॉंग्रेस अपनी सरकार बनाने जा रही है तो वही सचिन पाइलट राजस्थान के एहलो सरकार में चल रही सियासत पर जवाब देने से बसते नजर आए जबकि सचिन पाइलट कई दिनों से दिली में डेरा डाले हुए हैं ऐसे में प्रदेश में होने वाले विधान सबचुनाओं को लेकर भी सरगर्मी तेज हो गई है रोधिप्रयाग के प्रभारी मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत ने विकास भवन सबागार में जिले में आपदा प्रबंधन को लेकर ज़रूरी बैठक ली जिसमें तै कारिकरम के तहत जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत पहुचे और जिले के सभी अधिकारियों के साथ आपदा से निपटने और बरसाथ में आने वाली महतपूर समस्याओं के लेकर आवश्यक बैठक कर दिशा निर्देश दिये और भारी मंत्री ने कहा कि जिले में अतरिक्त 25 जेसे भी मशीने अलग अलग जगों पर तैनात रहेंगी उन्हें एरिया दिया जाए ताकि सडकों पर जल से जल खोला जाता रहे किसी भी प्रकार से रोड बादित ना रहे पानी विजली खदान को लेकर सबी विभाग अपने अपनी तैयारिया पूरी रखे जनता को किसी भी प्रकार से दिखकर नहीं होनी चाहिए कि कीन बाते हैं आपे में एक तो पीड़नी की जितने भी सब्सक्राइब और जिलापला पचीस जेसीवी लगाने का मैंने आज आदे दिया है कि पुरे दिख्याई के लिए आज से लेके और सितंबर बादे रोड़ों के मार के कहीं भी अगर अधर अव्डूद होते तो उनको जल्दी चार-चार घंटे के लिए दो घंटे में उनको फुना आए और प्रतेग ज पुच्च सिक्षा एवं आपदा प्रमंदंग मंत्री श्रीधन सिंग रावत ने श्री नगर विधानसमाच छेत्र में साक्षरता अभ्यान को शत प्रतिशत कराने के लिए विकास भवन पौडी में अधिकारियों के साथ बैठकी लिए पठन पार्थन की सामगरी मौजूद होगी पुस्तकालियों को मौडल के रूप में विक्सित करने के दिशा निर्देश उन्होंने अधिकारियों को दिया गावी 15 अगस्त यानि की स्वतंदता दिवस के पावन मौके पर इन पुस्तकालियों का नियोकारपन किया ज में के निजम मनाए जा रहा है और हमें सोच रहे हैं कि 100% साक्षिता आपने मैं विधान सवा में करने जा रहा हूं और बहुत जल्दी इस पूरे अभ्यान का हम रोग एक लोड बनाएंगे और जल्दी इसकी लॉंचिंग करने लालकुवा विधान सवा कॉंग्रस के विधासा छोड़ी है उन्होंने उनके निदन पर शोक व्यक्त करते हुए का कि हिरदेश ने अपनी अंतिमसांस तक कॉंग्रेस पार्टी की सेवा की है उन्होंने प्रदेश में एक विधायक पारशद मंत्री और विपक्ष की नेता के तोर पर जन सेवा की विरासा इन सबके अलावा वो उम्र भर कॉंग्रेस के प्रती समर्पित रही इंद्रा हिरदेश के निधन से कॉंग्रेस प्रदेश में हुए इस बड़े नुक्सान को कभी पूरा नहीं किया जा सकता है मैं देखे, मैंडम इंद्रा हदेश जी, कॉंग्रेस की एक बहुती सीनियर लीडर थी, मेरे खाल में सबसे सीनियर थी हूँ यहाँ, कितने बार वो MLC रही, विधायक रही, और उनको संसदी ग्यान भी बहुत ज़्यादा था, मैं देखे, अकस्मात उनके चले जाने से, कॉं कि मैडम हर सुक दुख में कोई भी काम भूम उनके पास जाते थे और हमारे कार्यों को, कॉंग्रेस पार्टी के कार्यों को, कार्य करताओं को, मान सम्मान दिलाने में कोई कमी नहीं करते थी, बै देखे, उनके जाने से, मिस्से इस तोर पर कॉमाओं में तो कॉंग्रेस को बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है क्योंकि नेनिताल जिले की और उदम सिंग नेगर जिले में मेडम की बहुत तगड़ी पकड़ा थी और सुनाओं की तैरियों की सिल्सले में ही उसी सिंता में जो है उन्होंने अपने जो है उनके प्राण चले गए रोड़की छेट के श्मतल कराने के लिए जिलाद्िकारी हरद्वार और खनन विभाग से कुछ मिट्टी उठाने की अनुमती ली गई लेकिन कुछ लोगों के द्वारा नवशचक शिकायत कर उसके खेट से मिट्टी उठाने में बाधा डाली जा रही थी जिसके बाद पेड़ित के कार में ब मिट्टी उठान के लिए कहा गया है कि वो जल से जल काम को खत्म करें लेकिन ठेकेदार ने अधिकारियों पॉलिस का हवाला देते हुए कहा कि उक्त अधिकारी उनके काम में रोडा बन रहे हैं वहीं समंध में SDM पूरण सिंगराना ने कहा कि ग्रामीनों की शिकायत पर उक् पर उसमें टूटल शिक्सित्री हंडड़ कमेंटर मिट्य उठान के अर्मती है और तीन जोन को स्कून मती शुटी गई है कुछ बेक्तियों के दोड़ा गाउं में कंफ्रेंट की जा रही है डेली तर्फे तर्पे और मुझे भी कि सम्मधित बेक्ति के दोड़ा बहत बड करोना संक्रमन के चलते प्रदेश में चारधा म्यात्रा बंद होने से परिवन वैविसाई सड़क पर आ गया है परिवन वैविसाईयों की मांग है कि चारधा मयात्रा चलने का समय लगभगने कल ही चुका है अतरिक्त बचे समय में सरकार को यात्रा खोल देनी चाहिए परिवान व्यवसाई लगतार सरकार से चारधाम यात्रा खोलने की मांग कर रहे हैं जिसको लेकर यात्रा रूटीशन बस स्टांड परिसर में परिवान व्यवसाईयों ने यग में आहूती डाल कर सरकार की शुद्धी बुद्धी की कामना किये देखे जी हम लगाता सरकार से मांग कर रहे हैं क्योंकि संपूर भारत में संपूर राष्ट में लोगडाउन फुलने की परिवान परिवान पर ही जिर्वार है इसके लाबा कुछ नहीं है तो अब हम सरकार से दिवेदन करना चाहते हैं क्योंकि हमारा चरम यात्राकाल तो लबो लबो बीती चुक है लेकिन जो खुड़ा बहुत बचावा भी है उसके लिए संपूर वहान स्वामी और प्रेटन के विवरसाई पर बहुत बड़ा अपकार होगा भी है क के मैं तो सरकार से कहना चाहता हूँ कि सरकार मुझे घैका बातरवन पूरे देश में बनाया आए और जो यात्री आना चाहते हैं उनको भी रुखा है सरकार को उत्राखंड की वहांजनता से छमा मागनी चाहिए और समय रहते सरकार को घोसना करनी चाहिए पूरे देश से लोग यहां आएं कि तियात्रा पर आएं परियटन के लिए आएं और क्योंकि परिवन और परियटनी यहां गाड़ी के दो पईये हैं और मुझे बड़ा दुख है कि सरकार आज कोविट काल में परिवन उद्योक से जुड़ेवे लोग कितने रोजी रोटी से परिशान हैं पिछले वर्स पू इस बात को गंबीरता से लें पहले तो पूरे देश में इसकी घोसरा के रहें कि चारो धाम की आत्रा खुल दी गई मारतिय जन्ता पार्टी और पंजाबी कल्यान महसभा रुड़की विकास मंच की ओर से रुड़की के अवास विकास चौक पर एमपत लैप पर पांचवा वैक्सिनेशन फ्री कैम का आयोजन किया गया जिसमें रुड़की नगर के लोगों ने बढच़ड कर हिस्सा लिया दिन के बाद वैक्सिनेशन कैम्प में निश्ण डोज लगाई जा रही है वहाँ पर आये सभी बुजर्गों वैक्तियों को इस कैम्प के द्वारा लोगों को बड़ी राहत भी मिली है जहां एक और प्रदेश में वैक्सिन की किल्ला थे मही पर भाजपा पूर लगातार सायोग मिल रहा है और लगातार हमारा बुजर्ग लोगों की वैक्सिनेशन के लिए प्रयास जारी रहेगा उन्होंने कहा कि कैम्प के आयोजन में प्रवीन सिंदू भाजपा पश्रिमी उत्तरपदेश अद्याक्ष वरिष्ट भाजपा नेता अभिशेक चंद् अधी लोगों ने बढ़ चड़कर कैम्प में हिस्सा लिया सभी लोग हम मास्क और सेनीटाइजर बाटने लगेंगे तो फिर वो सारा के सारे में सानीटाइजर और मास्क मास्क हो जाएंगे तो रुड़की में जितनी भी सान्वाजिक संस्थाएं हैं सब अपना-पना तायव निभा रही हैं हमने अपना तायव तो वेकसीन लग्वाने पर निभाया है हम भी यह कोशिस करेंगे अभी कि हम लोग भी इसके बाद जैसा केम्प लगता है केम्प से 강़ें बीचम के ब में लोगों को समझाएं कि वही जब तक ये करोना खतम नहीं होता सेनिटाइजर मास्का परियोग करते रहें और क्योंकि आज की डेट में कोरोना से लड़ने का सबस्क बड़ा मात्य मगर है डीजीपी अशोग कुमार द्वारा को विट काल में चलाए जा रहे हैं मिशन होसल के तहत उत्राखन पुलिस प्रदेश भर में जुटी हुई है और जब से पुलिस कमिशन होसला अभियान शुरू हुआ है इसमें चाहे ऑक्सीजन सिलिंडर दवाईया राशन वानने मदद हो उपलप्त कराई जा चुकी है इसी करम में पुलिस चौकी में कलियर थाना प्र भारी धर्मेंदराथी ने पुलिस टीम की प्रशंसा की जिस तरीके से कोवेट संक्रिवन के दौर में उत्राखन की मित्र पुलिस देवदूत बनकर आमजन की मदद को हाथ बढ़ा रही है वास्ता में उनकी ये पहल बेहत प्रशंसनिय और सारानिय है उत्राखन राज हज समिती अध्यक्ष शमीम आलम ने प्रेस नोट कर जानकारी देते हैं बताया कि कोवेट महमारी की चलते साओधी हज मिनिस्ट्री ने दुनिया भर से किसी भी देश के लोग हज 2021 हज यात्रा में शामिल नहीं हो पाएंगे साओधी सरकार ने ने देशों की हज यात्रा रद कर दी हैं साओधी सरकार ने साफ कर दिया है कि इस बार भी दूसरे देशते कोई विक्ति हज नहीं कर सकेगा करोना महमारी के कारण ये लगातार दूसरा साल है जब दुनिया भर के लोग हज करने साओधी अरब नहीं जा पा रहे हैं सेंट्रल हज कमेटी मुंबई के अधिशासी अधिकारी ने संबन में एक वीडियो जारी कर बताया साओधी हज मिनिस्ट्री की ओर से ऐलान किया गया है कि साओधी अरब के अलावा किसी भी देश के लोग इस बार हज नहीं कर पाएंगे ऐसे में इस साल सभी हज यात्री नही होंगे हज 2021 में जाने के लिए लोगों ने आवेदन जमा किये थे मगर करोना की दूसरी लहर को देखते हुए साओधी सरकार ने 18-60 साल के बीच के यात्रियों को हज की अनुमती देने की बात कही थी जिसमें वैक्सीन के दो डोस लेने वाले ही जा सकते थे कई लोगों ने हज के पाक सफर जाने के लिए वैक्सिनेशन भी करा लिया था हज के लिए इस महा से यात्रियों का जत्ता साओधी अरब के लिए रवाना होता ना होना था लेकिन अब साओधी के 60,000 नागरिकों को हज करने की अनुमती दी गई है जिसमें अन देशों के नागरिकों को हज जियात्रा रद कर दी है पार समचार में फिलाल के लिए बस अतना ही फिर हादिरों के देखते रही है प्राइम टीवी जियात्रा रद कर देखते रही है